मंजिले उन्हें को मिलती है जिनके कदमों में जान होती है पंकों से नहीं दोस्तों होसलों से उड़ान होती है जान है और छोटी सी बात आपसे शेर करनी थी मुझे करती तो बात एशी है कि बहुत बहुत बार ऐसा होता है कि जसे हम भार बार सांप पगड़ते हैं और कुछ एरिया ऐसा होते है जहां पर एक ही नसल की सांप मिलती है जैसे अभी मेरे एक कुछ मेरे ऐसी एरिया है कि वहां पे सिर्फ धामन सांप मिलता है रैट स्नेक दूसरा सांप जो वहां पे मिलता नहीं कभी भी हमेशा वहीं मिलता है और मैंने लोगों को समझा के रखा है लोगों ने पैचान भी लिया है उसको अच्छी तरह तो हुआ मुझे एक शादी का ओडर तो उस ओडर पर मैं गया था और मुझे एक शक्स ने फोन किया बोला कि एक सांप है बहुत बड़ा जल्दी आई तो मैंने उनको कहा कि वहां पर धामन साप है तो आपको डरने की ज़रूत नहीं है और अगर मैं वहां पर खुद भी आऊंगा तो म दो चर फोटो लेकर जो उसने मुझे मेल की और मैं उस वक्ते शादी के ओडर पर ता फोटो निकाल रहा था तो मुझे जब टाइम मिला उसने बताय कॉल कर तो मैंने फोटो चेक कि तो मैंने उसको का यह रैट्स नेगे इसको पकड़ने के ज़रूत ने घबराओं मत कितन द्धामन साब को पहचानता है और उसने दो चार बार उस साम को पकड़ा भी है तो उस शक्स ने किया गिया एक पैसे के लालच में उसने कहा कि मैं सर्प मित्रूं और मैं 500 रुपए लूँगा क्योंकि यह जरीला साब है उसने ऐसा बताया तो तो जिसने मुझे कॉल किया तो शक्स ने कहा कि अरे वह दिपक भाई तो आमिशा आपर पकड़ दे वह तो चार्ज लेते नहीं और उन्हें ने तो पहले बताए कि धामन साब है और उनको मैंने फोटो भी भेजी तो उन्हें मुझे बताए कि धामन साब है तो इसके अंदर तो जहर भी नहीं होता तो उस शक्स ने उस दामन साब को वहां से पकड़ा और पकड़ने के अपर बता कि यह फिलल मेरे हात में जो जहरीला साब है और वहां से उसने 500 रुपई लिए और वहां से वह चलता बना तो कहने का मतलब यह है कि किसी के उपर विश्वास मत करो और आपके एरिया में कोई न नहीं लगता तो आप मुझे बताइए मैं दूसरे सर्फ मित्र को वेजूँगा आप आपके बास जिसका नंबर होगा आप दूसरे सर्फ मित्र को कॉल किजिए लेकिन किसे बहुत सारे लोग क्या कर दें शराब की लालच में उनको पैसे मिलेंगे इस वज़े से वह जबर किस आदमी को आपने कभी देखा नहीं या उसके पकड़ने के तरीके से आपको लगता कि यह गड़त हैं तो उसको वहां से मना कर दीजिए वहां से छूट कर चले गया तो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन कल को उसकी अगर जान चले गई तो इसके जिम्मेधारा आप होंगे जिसने कॉल करके बुलाया तो बस मुझे यही कहना था सत्रक रहें खुश रहें सत्रक रहें चौकरने रहें आपको पता चल जाएगा कि वागए वह सर्क मित्र है या कोई लोकल इंसान है क्या करते हैं वीडियो दो देखते हैं और धामन साब को पगड़ने की कोशिश करत दें तो ऐसा करने देना नहीं है क्योंकि अगर गलती से उसके जरीला सांफ हो गया तो इंसान की जान चले जाएगी अगर उसके पास किसी और्गनेज़ेशन का फॉरेड इंपार्टमेंट का को एकर आपको उसके पास आइकाड है तो पहले उसको पुरो आइकाड दिखाओ आपके पास कि वाकए आप सर्क मित्र हो क्या नहीं क्योंकि अकल को तो कोई भरोसा नहीं आजकल और कुछ जान चल पास कि पास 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 आइकाड नहीं भी वा उसके पास भूल भी गया तो आपको उसको पूरी मालुमात देगा और सई तरीकी से उसको इंसान से दूर चोड़ेगा जिससे वह भी सेफ रहेगा और इंसान भी सेफ रहीं तो बसकी इस बात का आपको ध्यान में रखना है और चोकरना रहना और अलट रहना है हर बार मैं वीडियो में यह बता हूँ तो फिर मिलेंगे हम जल्दी से पिर किसी जानकारी के साथ तब तक गिले जय हिन जय वारत